जिन्होंने। भाग चार, कुरुओं द्वारा यदुओं के अपमान के कारण श्री बलराम का क्रोध एवं हस्तिनापुर को गंगा में बहाना। अशिष्टता से बातें करते वे अपने नगर को चलते हैं, किंतु वहां बलदेव विकट रूप से क्रोधाग्नि में जलते हैं। धैर्य से सब श्रवण किए थे जो कटु वचन कहे बलराम से, प्रभु प्रति हिंसा पूर्वक प्रतिशोध लेने की सोच रहे संग्राम से। उनके सुकुमार शरीर की आकृति अत्यंत उद्विग्न हो जाती है, उनकी ओर दृगों से देखने की किसी की हिम्मत नहीं हो पाती है। रोष के कारण रोहिणी नंदन के नैनों में भड़क रहे हैं शोले, अप्रमेय अच्युत अग्रज अतिशय उच्च स्वर में हंसे व बोले। यह सत्य है, यदि कोई संपत्ति सौंदर्य से गर्व में भरता है तब भी व्यक्ति शांतिपूर्ण जीवन की इच्छा नहीं करता है। शांतिपूर्ण सद, सब शांतिपूर्ण सदुपदेश सुनाने का उसको कोई सार नहीं, दुष्ट नहीं सुधरता जब तक पड़ती उसमें मार नहीं। सामान्यतः सुख संपदा से जन जानवर बन जाता है, पशु को शांतिपूर्ण सदुपदेश सुनाना व्यर्थ ही जाता है। चौपाया को सही राह पर चलाने का साधन सिर्फ सोटा है, तनिक देखो तो इन धृष्ट कुरुओं का भाग्य कितना खोटा है। कितने क्रुद्ध थे श्याम सुंदर सहित सभी सदस्य यदुवंश के, तत्काल तत्पर थे अतिशय अमर्ष में वे विध्वंस को कुरुवंश के। समझौता कराने का कष्ट किया किंतु मैंने उनको शांत कराकर, किंतु कुरुओं ने कटु वचन कहे कराल काल के काबू में आकर। शांतिपूर्ण समझौते के इच्छुक नहीं, शांतिपूर्ण समझौते के कौरव इच्छुक नहीं है, स्पष्ट है। निश्चित ही कुरुवंश की बुद्धि हो गई अति भ्रष्ट है। इसलिए ही यदुवंश का अपमान अपशब्दों से करते हैं, कटु वचनों को कहकर कौरव घोर घमंड में भरते हैं। स्वर्ग का राजा इंद्र भी पालन करता जिनके आदेश का, तुम कहते हो वह यदुवंश नायक छोटे से देश का। आहा तुम्हारा निष्कर्ष अद्भुत, तुम्हें महाराज की परवाह नहीं, जिनकी जयघोष को जन जन गाए त्रिलोक में सब कहीं। बलपूर्वक स्वर्गलोक के जो सभागृह को ले आते हैं, पारिजात को भी जो अपने उद्यानों में लगवाते हैं। यदुवंश के श्रेष्ठ पद पर विचार तनिक भी नहीं करते हो, रे रे नराधम नारकियो मिथ्याभिमान में ही भरते हो। यह भी विचार नहीं करते तुम श्री कृष्ण स्वयं भगवान हैं, नरनाग किन्नर देवगण जिन, करते जिनका गुणगान है। भगवान सिंहासन पर ना बैठें तुम महामूढ़ अति भारी हो, तुमको पाठ पढ़ाया जाए तुम इसी बात के अधिकारी हो। जिनके चरण कमलों के रज की पूजा करते सुरराज भी, उनका अपमान करने में तुम्हें नहीं आती तनिक लाज भी। जिनके पद पंकज से निकला गंगा जल महान है, गंगा के तट जिसके कारण बन गए तीर्थ स्थान हैं।
समस्त सुरगण सेवा में संलग्न सदैव जिनकी रहते, जिनके दर्शन की अभिलाषा से ताप तपस्वी सब सहते। लक्ष्मीपति नारायण कृष्ण सिंहासन पर ना बैठे वो, तुम्हारे विचार से चवर आदि का भोग नहीं कर सकते जो। जिनके पदचल को सिर पर धारण करते त्रिलोचन हैं, जिनके पद कमलों की रज करती भव बंधन मोचन है। श्री लक्ष्मी देवी तथा मैं भी श्री कृष्ण के आंशिक अंग मात्र हैं, ये धृष्ट कुरुवंशी केवल दंडित करने के ही पात्र हैं। स्वयं को समझते कौरव मुकुट के समान ये, पादुका कह के करते यदुओं का अपमान ये। गर्व में उन्मत्त हो गए हैं कुरुवंश के ये नेता, गर्व से ग्रसित व्यक्ति नहीं सम्मान किसी को है देता। प्रत्येक कथन था कुरुओं का पूर्ण परिपूर्ण उन्मत्ता से, मद में चूर हुए हैं ये समृद्धि एवं सत्ता से। तत्काल प्रताड़ित करके कुरुओं की बुद्धि ठिकाने लगाऊं अभी, समस्त जगत से कुरुवंश का नामो निशान मिटाऊं अभी। सब शांति प्रस्ताव ठुकरा कर कौरव केवल चाहते हैं युद्ध, यह अनुचित ही होगा यदि ना उठाऊं कदम इनके विरुद्ध। इस प्रकार कहकर भगवान हो गए अत्यंत क्रुद्ध। श्री बलराम जगत नियंता नित्य मुक्त जो पूर्ण शुद्ध। ऐसा प्रतीत होता था दाऊ भस्म करेंगे सृष्टि को, हल हाथ में लेकर हस्तिनापुर पर डाला दृष्टि को। हल प्रहार के हलधर के डगमग डगमग धरती डोली, हस्तिनापुर नगरी वृक्ष समान पृथ्वी से बिलग होली। हल को खींचा हलधर ने जो ही अधरों को भींच कर, गंगा नदी की जलधारा में ले जाने लगे उसे खींच कर। आंखें फटी रह गई कुरुओं की जो बैठे थे उन्हें मीच कर, आ गए कौरव लौट कर जो गए थे कृत्य नीच कर।